दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं ई-श्रम कार्ड के फ्रॉड के विषय में। आपको बहुत ही सतर्क रहना होगा। अगर आपने ई-श्रम कार्ड बनवाया है तो एक बड़ा अपडेट मैं लेकर आया हूँ। आपका बैंक खाता भी खाली हो सकता है अगर आप सावधानी नहीं बरतते हैं, क्योंकि हमारे जितने भी सब्सक्राइबर हैं, हमारे जितने भी व्यूवर्स हैं, मैं उनको ये अपडेट देना चाहता हूँ कि ई-श्रम कार्ड को लेकर बहुत सारे फ्रॉड हो रहे हैं। तो इससे आपको सावधान रहना है। आपको क्या नहीं करना है मैं बताने वाला हूँ। आप सुरक्षित रहेंगे और आपका अकाउंट में कोई प्रॉब्लम्स नहीं आने वाली हैं। तो बने इस वीडियो में लगातार। मैं हूं पवन झाकड़े और आप देख रहे हैं अपना चैनल helpinhindi. अगर आपने हेल्प हिंदी चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लें, साथ साथ बेल आइकन जरूर प्रेस कर दें, इससे आने वाले सभी वीडियो आप लगातार देख सकें। दोस्तों, ई-श्रम कार्ड के विषय में बता दूं, जो असंगठित क्षेत्र में काम करने वाले लोग हैं उनको पाँच सौ रुपये प्रति माह मार्च माह तक उत्तर प्रदेश सरकार ने देने का ऐलान किया है। अगर आप उत्तर प्रदेश से हैं तो आप ई-श्रम कार्ड बनवा लें, आपको हो सकता है पाँच सौ रुपये प्रति माह दिया जाए। पूरा डिटेल मैंने यहाँ पर दिया है, ई-श्रम कार्ड क्या होता है, कैसे बनवाना होता है, आप खुद से भी कैसे बना सकते हैं, पूरा डिटेल इस आर्टिकल पर दिया है, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने दे दिया है। यहाँ पर क्लिक करके आप आ जाएँ। मैं जो आज का टॉपिक है जिसे मैं डिस्कस करने वाला हूँ, सबसे पहले बात मैं तीन बातें आपसे बोलने वाला हूँ। पहला, आप ई-श्रम कार्ड उसी से बनवाएँ जिसे आप जानते हो, जो आपका नज़दीकी हो, आपके गांव के जन सेवा केंद्र से या नज़दीकी जन सेवा केंद्र से, जो स्थायी दुकानें होती हैं, कुल मिलाकर उससे बनवाएं। किसी अनजान व्यक्ति से ई-श्रम कार्ड बिल्कुल ना बनवाएं। इसके बाद सेकंड की अगर हम बात करें, आपको किसी भी तरह का अगर कॉल आता है बाहर से, आपसे बोला जाता है कि आपका ई-श्रम कार्ड इनएक्टिव है और आपका पैसा नहीं आएगा, आप हमें ओटीपी बता दीजिए, मैं आपका ई-श्रम कार्ड एक्टिव कर देता हूं और मैं श्रम विभाग से बोल रहा हूं, ये अधिकारी बोल रहा हूं, वो अधिकारी बोल रहा हूं, तो किसी भी प्रकार के झांसे में आपको नहीं आना है। कभी भी कोई भी अधिकारी ना तो ओटीपी पूछता है और ना ही ऑनलाइन तरीके से ई-श्रम कार्ड एक्टिव किए जाते हैं। जब भी आप ई-श्रम कार्ड बनवाते हैं, खुद में खुद वो एक्टिव होता है, आपका ई-श्रम कार्ड बन गया, बस आपका रजिस्ट्रेशन होता है, कुछ भी करने की आवश्यकता नहीं होती है। तो ऑनलाइन किसी भी तरीके से अनजान नंबर से आपको कॉल आता है, किसी भी नंबर से कॉल आता है, तो कभी भी अपना ओटीपी शेयर ना करें। आपसे अगर बोला जाता है कि आपका ई-श्रम कार्ड एक्टिव नहीं है, मैं एक्टिव कर दूंगा, आपका पैसा स्टार्ट आना स्टार्ट हो जाएगा या तीन हज़ार रुपये प्रति माह आपको पेंशन मिलने लगेगी, तो कभी भी अपनी पर्सनल जानकारी बिल्कुल ना दें, जैसे कि ओटीपी, मोबाइल नंबर, बैंक खाता वगैरह कोई भी डिटेल आप किसी को, अनजान व्यक्ति को ना बताएं। कोई भी व्यक्ति ऐसी जानकारी नहीं पूछता है, तो इसका आपको विशेष ध्यान रखना है। और मैं थर्ड बात बताना चाहूँगा आपसे, गांव में अगर कोई व्यक्ति, अनजान व्यक्ति ई-श्रम कार्ड बनवाने आता है तो आप अंगूठा बिल्कुल ना लगाएं, क्योंकि अंगूठा से ही आप पैसे निकालते होंगे, अगर ग्रामीण क्षेत्र में जानते होंगे, adhar card दिया, अंगूठा लगाया, पैसे निकाल, तो उसमें भी बहुत सारे फ्रॉड हो रहे हैं। अनजान व्यक्ति गांव में आ रहे हैं, बोले मैं आपका ई-श्रम कार्ड बना दूंगा, तो आप अंगूठा लगा देते हैं तो हो सकता है वो आपके बैंक अकाउंट से पैसे निकाल ले। इसीलिए मैंने फर्स्ट पॉइंट में आपको बताया कि अपने जान परिचित व्यक्ति से, गांव के जो जनसेवा केंद्र हैं जिन्हें आप जानते हैं भली बात, उन्हीं से आप ई-श्रम कार्ड बनवाएं, रजिस्ट्रेशन करवाएं। या मैंने यहाँ पर वीडियो दिया है आर्टिकल पर कि खुद से ई-श्रम कार्ड कैसे आप बना सकते हैं, खुद भी बनाने का ऑप्शन है ई-श्रम कार्ड में। अगर आप जानकार हैं तो खुद मोबाइल फ़ोन से भी ई-श्रम कार्ड बनाया जा सकता है। तो ये पूरा अपडेट था। तो फ्रॉड से बचें, बहुत फ्रॉड्स हो रहा है दोस्तों गांव में, खासकर ज़्यादा हो रहा है ग्रामीण इलाके में। लोगों को जानकारियां नहीं और उनके बैंक अकाउंट से पैसे निकाले जा रहे हैं, उनसे पर्सनल जानकारी ली जा रही है वगैरह। तो इन सब चीज़ों से बचें और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें अपने रिलेटिव्स को, अपने फ्रेंड्स को, जिससे वो भी अवेयर हो सकें और इन चीज़ों से बच जाएं। ये वीडियो जानकारी कैसा लगा ज़रूर बताएं, साथ साथ वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कर दें। कोई भी डाउट है तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं और ज़्यादा जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thanks for watching.